इसके इस चुनाओं में अब स्पस्ट दुप से दो खेमें बन गए हैं एक तरफ हम लोग इमान दारी और पारदर्सिता चंता जनारदन के सामने लेकर के आये हैं दूसरी तरफ प्रस्टाचारी परिवारबादी उनका जमावड़ा है ये प्रस्टाचारी मोदी को दमकी भी दे रहे हैं दिन राद गाली भी दे रहे हैं अब देखिये क्या खेल चल रहा है हम हैं जो कह रहे हैं ब्रस्टाचार हटाओ और वो कहते हैं ब्रस्टाचारी बचाओ आप मुझे बताइए ब्रस्टाचार हटना चाहिए कि नहीं हटना चाहिए प्रस्टाचार हटना चाहिए कि नहीं हटना चाहिए प्रस्टाचार से मुक्ती मिलनी चाहिए कि नहीं मुलनी चाहिए प्रस्टाचारी जेल जाने चाहिए कि नहीं जाने चाहिए प्रस्टाचारियों को सजा होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए ये देश की आवाज है और मोदी आपकी हर आवाज को सुनता है और उसके लिए ताक़ भी लगा देता है लेकिन साथियों मुझे कितनी गालिय दी जाए कितने ही आरोप लगाए जाए मोदी इनकी गालियों और धंकियों से डरने वाला नहीं है हर ब्रस्ट पर कारिवाई चारी रहेंगी और तीसरे टम की शुरुवात में अब दो सवादों महिने बाकी रहें बहुत कम समय बाकी रह गया है तीसरे टम में ब्रस्टा चार पर और प्रहार होगा यह मैं आपको गारंटी देने आया प्रस्टाचार हर गरीब का हक चिनता है हर मद्दम्र का हक चिनता है और मैं गरीब का हक मद्दम्र का हक किसी को भी चिनने नहीं दूँगा इसके इस चुणाऊं में अब स्पश्ट लूप से दो खेमे बन गए है एक तरफ हम लोग इमान दारी और पार्दर्सीता जनता जनारदन के सामने ले करके आए है दूसरी तरफ प्रस्टाचारी परिवारबादी उनका जमावडा है ये प्रस्टाचारी मोदी को दमकी भी दे रहे है दिन राद गाली भी दे रहे है अब देखिए क्या फेल चल रहा है हम है जो कह रहे हैं प्रस्टाचार हटाओ और वो कहते हैं प्रस्टाचारी बचाओ आप मुझे बताएए प्रस्टाचार हटना चाहिए कि नहीं हटना चाहिए प्रस्टाचार हटना चाहिए कि नहीं हटना चाहिए प्रस्टाचार से मुक्ति मिलनी चाहिए कि नहीं मुलनी चाहिए प्रस्टाचारी जेल जाने चाहिए कि नहीं जाने चाहिए प्रस्टाचारियों को सजा होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए ये देश की आवाज है और मोदी आपकी हरावाज को सुनता है और उसके लिए ताकब भी लगा देता है लेकिन साथियों मुझे कितनी गालिय दी जाए कितने ही आरोप लगाए जाए मोदी इनकी गालिय और धमकियों से डरने वाला नहीं है हर ब्रस्ट पर कारवाई जारी रहेगी और तीसरे टम की शुरुवात में अब दो सवादों महिने बाकी रहे हैं बहुत कम समय बाकी रह गया है तीसरे टम में ब्रस्टा चार पर और तीज प्रहार होगा यह मैं आपको गारंटी देने आया हूँ प्रस्टा चार हर गरीब का हग छिनता है हर मद्वर का हग छिनता है और मैं गरीब का हग मद्वर का हग किसी को भी छिनने नहीं दूगा इसके इस चुनाओं में अब पस्ट लुप से दो खेमे बन गए है एक तरफ हम लोग इमान दारी और पारदर सीता जनता जनारदन के सामने ले कर के आए है दूसरी तरफ प्रस्टाचारी परिवारबादी उनका जमावड़ा है प्रस्टाचारी बचाओ और मोदी आपकी हर आवाज को सुनता है और उसके लिए ताकत भी लगा देता है लेकिन साथियों मुझे कितनी गालिया दी जाए कितने ही आरोप लगाए जाए मोदीन की गालियों और धंकियों से डरने वाला नहीं है हर प्रस्ट पर कारवाई चारी रहेगी और तीसरे तंकी शुरुवात में अब दो सवादों महिने बाकी रहें बहुत कम समय बाकी रह रहा है तीसरे तंक में ब्रस्टा चार पर और प्रहार होगा यह मैं आपको गारंटी देने आया